हेलो नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बात करेंगे CAA के बारे में कि caa kya hai, ये क्या प्रावधान करता है, CAA नागरिकता पर किस प्रकार से प्रभाव डालता है और क्या सच्चाई है जो अभी अफवाहें उड़ रही है CAA के बारे में, उसमें क्या सच्चाई है, किस हद तक सच्चाई है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको देंगे। तो Video में बने रहें, Video को लाइक कर दे और शेयर भी कर दे Video को, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव Video आपको समय समय से मिलती रहे। सबसे पहले बात करते हैं महत्वपूर्ण बिंदु के बारे में कि किन किन बिंदुओं के माध्यम से CAA को क्या समझेंगे। पहला बिंदु है कि caa kya hai, उसके बाद क्या CAA भारतीय मुसलमानों के खिलाफ है, क्या CAA पहली बार आ रहा है, और क्या CAA के बाद npr और एनसीआर भी आएगा, तथा npr और एनसीआर क्या होगा, कि किस प्रकार से होगा, क्या चीज़ है इसके बारे में, क्या CAA पूरे भारत में लागू होगा, इसके तहत बात करेंगे असम समझौता क्या है और इनर लाइन प्रोजेक्ट क्या है, आई I L P जिसे बोलते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद नागरिकता अधिनियम 1955 क्या कहता है इसके बारे में, इस, इसका इस प्रकार के प्रावधान नागरिकता अधिनियम 1955 करता है अथवा नहीं करता है। उसके बाद CAA भेदभावपूर्ण और बिल्कुल राजनीतिक है या नहीं राजनीतिक है, इसके बारे में बात करेंगे। देखते हैं नेक्स्ट caa kya hai। देखिए CAA का मतलब होता है सिटीजनशिप अमेंडमेंट, जो 2019 में बिल आया था, ये आगे एक ठो एक्ट बन गया, राष्ट्रपति के सिग्नेचर होने के बाद एक्ट बन जाता है, तो एक्ट बन गया 2019 का एक्ट। मार्च 11 मार्च 2024 को ये लागू हुआ है। अभी 11 मार्च 2024 को CAA को लागू कर दिया गया है एक अधिसूचना के माध्यम से, जिसे बोलते हैं सिटीजन अमेंडमेंट रूल्स 2024, 2014 नहीं 24, citizen amendment rule, citizen amendment rule 2024 के द्वारा CAA को लागू कर दिया गया अधिसूचना देकर के, और इस, इसको लागू कर दिया गया 11 मार्च 2024 से। एबीपी मतलब एपीबी यानी कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई, ये छह कम्युनिटी हैं, हिंदी, हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन, पारसी और ईसाई, इन सब के लिए ये CAA लाया गया है जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान अथवा बांग्लादेश से संबंध रखते हैं। 31 दिसंबर 2024 इसके तहत जो है 31 दिसंबर 2024 अथवा इससे पहले जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान अथवा बांग्लादेश के हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी लोग आ चुके हैं भारत में, उनको नागरिकता देने का यह प्रावधान है। एक इसके तहत आता है योगेंद्र नाथ मंडल। योगेंद्र नाथ मंडल जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था तो योगेंद्र नाथ मंडल पाकिस्तान के प्रथम विधि मंत्री बने थे, प्रथम कानून मंत्री बने थे। ये दलित हिंदू थे और इन्हें इतना प्रताड़ित होना पड़ा कानून मंत्री रहते हुए कि इन्होंने पाकिस्तान छोड़कर भारत आ गए और पूरी जिंदगी अपने बंगाल में बिताए, इसके बाद भारत में ही।
इस प्रकार से कहा जाता है कि वहाँ पर दलितों का, यहाँ पर अल्प, वहाँ पर अल्पसंख्यकों का अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न होता है और इसी उत्पीड़न के चलते इसको लाया लाया गया, ऐसा सरकार प्रावधान करती है। क्या सीए भारतीय मुसलमान मुस्लिमों के खिलाफ है? देखिए, भारतीय मुस्लिमों के बारे में ऐसा कुछ नहीं कहता है कि उसके खिलाफ है कि नहीं है, और ऐसा कोई डायरेक्ट प्रभाव तो नहीं डालता है भारतीय मुसलमानों के खिलाफ, लेकिन इनडायरेक्ट से क्या है, नेक्स्ट पॉइंट में, अगले पॉइंट में देखेंगे, लास्ट पॉइंट में। ये जो है भारतीय मुसलमानों के बारे में बात नहीं करता है, बल्कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के मुस्लिमों के खिलाफ बात करता है। खिलाफ क्या बात करता है, मतलब उनकी बात नहीं करता है, उनकी बात, उनके बारे में बात ही नहीं करता है, तो खिलाफ का कोई मतलब नहीं है। तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के मुस्लिमों के बारे में बात नहीं करता है क्योंकि वहाँ मुस्लिम बहुसंख्यक हैं। बात किसके बारे में करता है? अल्पसंख्यकों के बारे में। वहाँ पर अल्पसंख्यक कौन है? हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी, ईसाई, ये सब वहाँ अल्पसंख्यक हैं, तो इनके बारे में बात करता है। ये अंतर्राष्ट्रीय संबंध को भी प्रभावित करता है, थोड़ा सा अंतर्राष्ट्रीय संबंध को भी प्रभावित करेगा। हालांकि ऐसा मानना है कि ऐसा है, माना जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध को भी प्रभावित करेगा, क्योंकि जब अफगानिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के तीन, तीनों देशों के अल्पसंख्यक को ला रहे हैं नागरिकता देकर और ये बता रहे हैं कि वहाँ उत्पीड़न हो रहा है, तो इनडायरेक्टली रूप से ये भी बता रहे हैं कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश ऐसे देश हैं जहाँ पर अल्पसंख्यक का उत्पीड़न होता है और अल्पसंख्यक के रहने लायक वो देश है नहीं। इनडायरेक्ट रूप से आप ये भी बताते हैं, तो इससे अंतर्राष्ट्रीय संबंध अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश पर जरूर पड़ेगा, अंतर्राष्ट्रीय संबंध का नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय संबंध के बारे में अलग से वीडियो हम बताएंगे। 1950 में नेहरू लियाकत समझौता हुआ था, जब जवाहरलाल नेहरू और लियाकत अली के बीच जो है समझौता हुआ था, पाकिस्तान के लियाकत अली और भारत के जवाहरलाल नेहरू के बीच 1950 में समझौता हुआ था। इस समझौते के तहत यह प्रावधान किया गया था कि भारत में जो भी अल्पसंख्यक हैं उनका संरक्षण सरकार करेगी तथा पाकिस्तान में जो अल्पसंख्यक हैं उनका संरक्षण पाकिस्तान की सरकार करेगी, यानी कि दोनों देशों में अल्पसंख्यकों का संरक्षण किया जाएगा। हालांकि पाकिस्तान में यह अधिक प्रभावी नहीं हुआ और पाकिस्तान इस बात को प्रभावी ढंग से नहीं मान पाया। क्या CAA पहली बार आ चुका है? पहली बार आ रहा है CAA, इसके बारे में बात करें, क्या CAA पहली बार आया है? तो ऐसा बात नहीं, इससे पहले भी दो बार ऐसा कानून आ चुका है। ये इससे पहले ही दो बार ऐसा कानून आ चुका है। एक 1950 में आया था, 1950 में एक कानून बना था the immigrant exclusive from Assam act 1950, the immigrant exclusive from Assam act 1950, ये 1950 में एक का एक्ट बना था, कानून बना था। इसका उद्देश्य दो उद्देश्य था इसका। पहला उद्देश्य ये था कि गलत इरादे से असम में जो घुसपैठ कर चुके हैं, बांग्लादेशी घुसपैठी तो असम में गलत इरादे से घुसपैठ किए हैं, उन घुसपैठियों को देश से बाहर करना पहला उद्देश्य था। और दूसरा उद्देश्य था ऐसे सिखों व हिंदुओं, सिखों हिंदुओं को भारत में रुकने की इजाज़त देना जिनका धर्म के आधार पर पाकिस्तान में उत्पीड़न हुआ है, पाकिस्तान या बांग्लादेश में, क्योंकि बांग्लादेश भी पूर्वी पाकिस्तान उस समय हुआ करता था ना, तो इसलिए वहाँ भी।
दूसरी बार 2003 में भी ऐसे कानून आए हैं अटल बिहारी वाजपेयी की, अटल बिहारी बिहारी वाजपेयी की सरकार में, यानी कि अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने पाकिस्तान और बांग्लादेश से प्रताड़ित होकर आए हिंदू और सिखों को भारत की नागरिकता देने की इजाज़त के बारे में बात किए थे। तो वहाँ ऐसा कानून 2003 के बारे में 2003 में भी आया है। क्या CAA, npr और एनसीआर भी लाया जाएगा इसके बाद, CAA के बाद? देखिए npr और एनसीआर क्या है? npr का मतलब होता है national population register. National population register अपनी पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या की बात करता है। तो जब जनसंख्या की बात करेगा तो देसी और विदेशी दोनों आ जाएंगे। जब जनसंख्या की बात करेगा तो भारतीय भी आ जाएंगे इसमें और विदेशी भी आ जाएंगे, क्योंकि विदेशी भी रहते हैं देश में और भारतीय भी रहते हैं, दोनों आ जाएंगे। लेकिन nrc जब बात करेगा तो नेशनल रजिस्टर ऑफ citizenship, तो इसमें केवल सिटीजन आ जाएंगे, यानी कि केवल भारत के नागरिक ही आएंगे इसमें, केवल भारत के नागरिक आएंगे। दोनों में अंतर यही है कि इसमें केवल भारत के नागरिक आएंगे, क्योंकि नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप ये है और ये नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर है। इसका मतलब कि भारत में पॉपुलेशन, भारत की जनसंख्या इसमें आएगी, जनसंख्या में भारतीय भी रहते हैं और विदेशी भी रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए 140 करोड़ जो है कि 140 करोड़ जो है कि जनसंख्या है भारत में रहती है, जो भारत में विदेशी और भारतीय दोनों हैं। और मान लीजिए कि 120 करोड़ जनसंख्या, 120 करोड़ जनसंख्या एनसीआर में है, national register for council, NCR, NRC, sorry NCR नहीं, nrc national register for citizenship. तो nrc national register for citizen दरअसल उन्नीस सौ पचास के, उन्नीस सौ इक्यावन के बाद इसे बनाया गया था। उन्नीस सौ इक्यावन में जब जनगणना हुई थी तो उस जनगणना को एक रजिस्टर में समाहित कर दिया गया, जहां पर जिसे national register for citizenship nrc कहा गया। तो nrc वही है। सपोज करिए कि इस समय जो है कि 120 करोड़ जनसंख्या भारत के नागरिक है, nrc में है, और सपोज करिए कि 140 करोड़ जनसंख्या npr में है, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर पॉपुलेशन, तो भारतीय प्लस विदेशी इसमें दोनों आएंगे। अगर इसका इसमें अंतर देखें तो 20 करोड़ का जो अंतर आ रहा है, 20 करोड़ का जो अंतर आ रहा है, तो 20 करोड़ का अंतर कहाँ से आएगा? 20 करोड़ का जो अंतर आ रहा है, इसका मतलब सीधा हुआ कि ये 20 करोड़ क्या हो गए, विदेशी हो गए 20 करोड़। अगर विदेशी हो गए और ये 20 करोड़ इन छह कम्युनिटी में से अगर आते हैं, अगर 20 करोड़ ये हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी इन कम्युनिटी में से आते हैं तो इन्हें नागरिकता दे दी जाएगी। और अगर ये 20 करोड़ में से मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं, मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं तो इन्हें नागरिकता नहीं दी जाएगी। यही है nrc, इसी को nrc बोलते हैं। तो इसके बारे में आपको समझ में आ गया होगा nrc। इसके बाद क्या CAA के बाद क्या npr और nrc लाया जाएगा? तो npr nrc लाने की कोई बात है नहीं अभी तक फिलहाल कि लाने के लाएगा कि नहीं लाया जाएगा। लेकिन एनसीआर लागू, CAA जो है लागू जब किया जा रहा है तो CAA का एक जो है कि सगा संबंधी वो भी है N NRC N सगा संबंधी CAA का सगा संबंधी nrc भी है, यानी कि बिना nrc के CAA का कोई बहुत बड़ा औचित्य होगा नहीं, क्योंकि वहीं से कौन पता चलेगा कि कौन विदेशी है और कौन भारतीय है, कौन इसमें नहीं है, कौन इसमें है, शरणार्थी कौन है मुख्य रूप से इत्यादि के बारे में वहीं से पता चलेगा, npr से और N-, nrc से, दोनों से। तो दोनों के संबंध में उचित जो है कि व्यवस्था करना जरूरी होगा। तो संभव है कि caa के बाद, संभव है कि CAA के बाद nrc और npr को लागू किया जाए। क्या CAA पूरे भारत में लागू होगा? देखिए, CAA पूरे भारत में लागू होगा कि नहीं लागू होगा, इसके बारे में दो समझौता हैं, एक असम समझौता, असम अकॉर्ड, एक आईएलपी। असम समझौता 1980 में हुआ था, 1980 में असम समझौता हुआ। दरअसल उससे पहले जो है कि असम के ए, असम का एक संगठन था, उस संगठन ने शरणार्थियों को बाहर करने के लिए काफ़ी विरोध किया। काफ़ी विरोध के बाद ऐसा प्रावधान 1980 में किया गया, समझौता किया गया। तो 1980 में असम समझौता हुआ, राजीव गांधी की सरकार में उन्नीस सौ समझौता हुआ था। उसमें इस समझौते के तहत यह प्रावधान किया गया कि 1951 से 1961 तक, क्योंकि 1951 में तो जनगणना हुई थी, उसके बाद nrc तो बना ही था, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, तो उ-, उसके तक तक कोई दिक्कत है नहीं। 1951 से 1961 तक जो भी नागरिकता, जो भी शरणार्थी आए हैं उन्हें नागरिकता दे दी जाएगी, लेकिन वोटिंग का राइट्स भी दे दिया जाएगा, उन्हें नागरिकता भी दी जाएगी और वोटिंग का राइट्स भी दिया जाएगा। 1961 से 1971 के बीच जो आए हैं शरणार्थी, उन्हें केवल और केवल नागरिकता दी जाएगी, वोटिंग का राइट्स नहीं दिया जाएगा। और उसके बाद 1971 में 25 मार्च 1971, 25 मार्च उन्नीस सौ, क्योंकि 24 मार्च 1971 को बांग्लादेश को आज़ाद किया गया था, तो 25 मार्च 1971 को इसके बाद से अगर कोई आया है शरणार्थी तो उसे वापस जाना होगा, भारत में उसे नहीं रहना होगा, वापस जाना होगा। ये असम समझौता के बारे में बात करता है। और इनर लाइन परमिट, आईएलपी क्या करता है? आईएलपी इनर लाइन परमिट जो है अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड के बारे में बात करता है, क्योंकि अरुण, ये अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड आई इनर लाइन परमिट में आते हैं, इनर लाइन परमिट में, इसलिए यहाँ पर nrc लागू नहीं होगा। और मणिपुर को राजपत्र अधिसूचना के माध्यम से 2019 में CAA आने से पहले 2019 में राजपत्र अधिसूचना के माध्यम से इनर लाइन परमिट में शामिल किया गया, तो ये भी इनर लाइन परमिट में आता है, तो यहाँ भी शामिल नहीं किया जाएगा। उसके बाद छठी अनुसूची है, छठी अनुसूची, छठी अनुसूची में चार राज्यों को रखा गया है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। इन चार राज्यों में जनजाति क्षेत्र है, इसलिए जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में, प्रशासन और नियंत्रण के बारे में अनुसूची छठी में दिया गया है। तो अनुसूची, अनुसूची 6 में जो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम चार राज्य हैं, वहां भी ये लागू नहीं होगा। तो इसका मतलब कि इन सबको मिलाकर देखें तो 7 हो जाते हैं, यानी कि पूर्वोत्तर राज्यों में ये लागू नहीं होगा, सेवन सिस्टर में लागू नहीं होगा। हालां-, हालांकि असम में ये CAA पहले से लागू हो चुका है, असम में CAA पहले से लागू हो चुका है। उसके बाद नागरिकता अधिनियम 1955, नागरिकता अधिनियम 1955 क्या कहता है देखिए, इसमें नागरिकता अधिनियम 1955 में 1986 में संशोधन हो चुका है, उन्नीस सौ बानवे में, 2003 में, 2005 में, 2015 में और 2019 में जो CAA की बात कर रहे हैं, इतने बार संशोधन हो चुका है नागरिकता अधिनियम 1955 में। नागरिकता प्राप्ति के पांच तरीके के बारे में बात करता है। नागरिकता अधिनियम 1955 जो है नागरिकता प्राप्ति के पांच प्रकार के तरीकों पर बात करता है कि जन्म से जन्म के आधार पर कोई नागरिकता प्राप्त कर सकता है, यानी कि ऐसा व्यक्ति जिसका जन्म भारत में हुआ है उसे भारत का नागरिक माना जाएगा। वंश के आधार पर नागरिकता प्राप्त किया जा सकता है, यानी कि कोई बाहर भारत से बाहर भी अगर जन्म लिया है लेकिन उसके माता पिता अथवा दोनों भारत के नागरिक हैं तो वो वंश के आधार पर भारत का नागरिक होगा। पंजीकरण के आधार पर नागरिकता, यानी कि भारत में कोई व्यक्ति निवास करता है, भारत में रहता है और सात साल जो है कि यहाँ पर निवास करता है, उसके बाद रजिस्ट्रेशन करवाता है तो उसे नागरिकता देने का विचार किया जाता है। देशीकरण के द्वारा नागरिकता, देशीकरण के द्वारा नागरिकता, देशीकरण के द्वारा नागरिकता के तहत जो है कि इसमें 10 साल था, फिर 11 साल क्या गया, अगर भारत में रहता है तो उसे नागरिकता दी जाएगी। और विलय के द्वारा नागरिकता, विलय के द्वारा नागरिकता का मतलब यह है कि किसी विदेशी क्षेत्र को भारत में शामिल किया जाता है तो उसे वो उसके सभी सदस्य, उसके सभी नागरिक भारत के नागरिक स्वयं हो जाते हैं, जैसे सिक्किम। तो इस प्रकार से पांच प्रकार से नागरिकता देने की बात करता है नागरिकता संशोधन अधिनियम 1955। अब देखिए, देशीकरण के द्वारा नागरिकता का प्रावधान है, पंजीकरण के द्वारा भी नागरिकता का प्रावधान है। देशीकरण और पंजीकरण दोनों प्रकार के नागरिकता का प्रावधान है, जिसमें कि अगर कोई भी विदेशी हो भारत में निवास करता है दस वर्षों तक, उसके बाद ग्यारह वर्ष किया गया था तो दस वर्षों ग्यारह वर्षों तक भारत में निवास करता है, तो उसके बाद उसके लिए आवेदन करता है तो उसके भारत की उसके भारत की नागरिकता दी जा सकती है। तो देखिए यहाँ से नागरिकता अधिनियम, देखिए तो <clears throat> नागरिकता CAA क्या कहता है कि चौदह इकतीस दिसंबर 2014 से पहले कोई आया हो, 31 दिसंबर 2014 से पहले कोई आया हो तो उसे नागरिकता दे दी जाएगी। नागरिकता देने का प्रावधान कब किया गया है, लागू किया गया है? 11 मार्च 2024 को। तो लगभग लगभग 10 साल तो ये भी हो गए, लगभग लगभग 10 साल तो ये भी हो गए, और 10 साल के 10 साल में तो देशीकरण द्वारा नागरिकता मिल जाएगी। तो देशीकरण उसी उसी के उस लगभग लगभग उतने ही समय में देशीकरण के द्वारा नागरिकता मिल जाती है, और जितना समय में ये CAA लाकर नागरिकता दिया जा रहा है। तो देशीकरण के द्वारा नागरिकता दे दिया होता, अगर देशीकरण के द्वारा नागरिकता दे दिया होता इतना बवाल ही नहीं होता, फिर CAA की कोई मैटर ही नहीं होता, CAA की कोई बात ही नहीं होती। लेकिन CAA इसीलिए कहा गया, कहा जा रहा है कि CAA क्या राजनीतिकरण है, बिल्कुल राजनीतिकरण है या नहीं है, इसके बारे में कई प्रावधान उठते हैं। ये भेदभावपूर्ण है और बिल्कुल राजनीतिकरण है कि नहीं। तो पहली बात तो यही मैंने बताया।
कि लगभग उसको उनको नागरिकता देने में लगभग दस साल लग गए और दस साल ग्यारह साल में जो है कि राजनीति देशीकरण के द्वारा नागरिकता देने का प्रावधान नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन भी करता है। तो देशीकरण के द्वारा अगर नागरिकता दे दिया गया होता तो सीए की कोई बात ही नहीं होती, उसमें सबको मिल जाती नागरिकता, मुस्लिम को भी मिल जाती, तो मुस्लिम को भी मिल जाती तो मुस्लिम को भी ये भी बात नहीं होती कि भेदभाव किया जा रहा है। लेकिन ऐसा न करके CAA लाया गया अलग से, जिसमें मुस्लिम को बाहर किया गया, तो इस प्रकार से एक भेदभावपूर्ण नजर आता है जरूर। अनुसूची छः अनुसूची छः में राज, शामिल राज्यों में ये लागू नहीं करने का प्रावधान किया गया है। जो अनुसूची छः में राज्य हैं उसमें लागू नहीं किया गया है, लेकिन असम में पहले से इसे लागू कर दिया गया है, वह भी अनुसूची छः में आता है। इसके संबंध में भी प्रश्न उठते हैं। अनुच्छेद चौदह ऐसा कहता है, समता का अधिकार की बात करता है। अनुच्छेद चौदह जो है समानता के अधिकार की बात करता है, जो लिंग, जन्म, जात, लिंग, जन्म, क्षेत्र, भेद, मूल, वंश इत्यादि के आधार पर, सब आधार पर भेदभाव की मनाही करता है, धर्म के आधार पर भी भेदभाव की मनाही करता है। लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ मुस्लिम को छोड़कर बाकी धर्म के अल्पसंख्यकों को यहाँ पर शामिल किया जा रहा है CAA में। इसका मतलब है कि धर्म के आधार पर भेदभाव है। जब मुस्लिम को अलग कर दिया गया तो और बाकी धर्म को ले लिया गया, इसका सीधा सा मतलब है कि धर्म के आधार पर भेदभाव यहाँ पर किया जा रहा है। तो धर्म के आधार पर भेदभाव की बात की जा रही है। बाकी तर्क इसके पीछे में सरकार का तर्क ये दिया जा रहा है, सरकार का तर्क इसके संबंध में ये दिया जा रहा है कि यहाँ पर जो है कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश में यहाँ पर मुस्लिम बहुसंख्यक हैं, इसलिए मुस्लिम को शामिल नहीं किया गया है। तो इसके संबंध में विपक्षी का तर्क यह भी है कि अगर ऐसा बात है कि मुस्लिम बहुसंख्यक है तो म्यांमार को ले लीजिए, म्यांमार में मुस्लिम अल्पसंख्यक है तो म्यांमार को भी शामिल कर लेना चाहिए था और वहाँ के भी अल्पसंख्यक को यहाँ पर ऐसा CAA में काउंट कर लेना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, इसलिए भी इसे भेदभावपूर्ण और अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन माना जा रहा है। प्रस्तावना में एक शब्द आता है धर्मनिरपेक्षता। धर्मनिरपेक्षता जो है मूल ढांचा का सिद्धांत भी है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य एक ऐसा केस था जिसने संविधान को एक अलग नजरिए से देखने के लिए मजबूर किया था। तो संविधान को के संबंध में एक महत्वपूर्ण केस है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य केस। इस केशवानंद भारत केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य केस में एक सिद्धांत आया था, स्ट्रक्चर आया था, बेसिक स्ट्रक्चर, मूल ढांचा का सिद्धांत है ऐसा बेसिक स्ट्रक्चर। मूल ढांचा का सिद्धांत ऐसा सिद्धांत है इसको ध्यान में रखते हुए संविधान निर्माताओं ने संविधान का निर्माण किया है, जैसे लोकतंत्र, जैसे धर्मनिरपेक्षता इत्यादि जो है कि, तो इसलिए माना गया है कि धर्मनिरपेक्षता शब्द जो है कि मूल ढांचा का सिद्धांत है और इसे बदला नहीं जगह जगह है। जबकि हम देखते हैं कि धर्मनिरपेक्षता पर एक प्रकार का प्रहार है प्रहार है क्योंकि अन्य धर्मों को शामिल किया गया है और मुस्लिम को शामिल नहीं किया गया। इसलिए हालांकि हम लोग इस बात पर जोर नहीं देंगे क्या है क्या नहीं है, हम लोगों को पॉलिटिकल से मतलब नहीं है, हम लोग केवल समझने की कोशिश कर रहे हैं कि सरकार का क्या तर्क है।
विपक्ष के क्या तर्क है, क्यों इसमें विवाद उठ रहे हैं? तो इसलिए धर्मनिरपेक्षता के संबंध में भी विवाद उठ रहे हैं। अनुच्छेद चौदह के संबंध में मैंने बताया, अनुच्छेद अनुसूची छठे के संबंध में मैंने बताया। तो इस प्रकार काफ़ी सारे विवाद उठ रहे हैं। तो मुझे लगता है कब तक CAA के बारे में आप लोग समझ गए होंगे। अगर Video अच्छी लगी तो Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अभी तक नहीं किए हैं तो, और Video को शेयर भी कर दीजिएगा। धन्यवाद।